नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो भारतीय क्रिकेट है, भारतीय क्रिकेट में जो महिला खिलाड़ी हैं, क्या उनके साथ भेदभाव हो रहा है? भेदभाव इन द सेंस कि जो मेल खिलाड़ी है उसको फीस ज़्यादा मिलती है पर मैच और एक जो वुमेन खिलाड़ी है उसको फीस जो है वो कम मिलती है। तो ये जो चीज़ हो रही है क्रिकेट के अंदर, भारतीय क्रिकेट के अंदर, इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए BCCI ने एक पॉलिसी की घोषणा की है। तो हम उस पॉलिसी को भी जानने वाले हैं। साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि जो दूसरे देश हैं वहाँ पर जो महिला खिलाड़ी हैं उनकी सिचुएशन कैसी है, क्या वहाँ पर भी महिलाओं को कम फीस दी जाती है एज कंपेयर टू मेल से, जो सेम अगर मैं बात करूं वो सेम गेम खेल रहे हों, चाहे वो टेनिस हो चाहे वो फुटबॉल हो, तो हम ये चीज़ भी हम देखने वाले हैं। और साथ ही साथ हम जानेंगे कि अगर ओवरऑल हम देखें, पूरे वर्ल्ड में हम देखते हैं जहां पर महिलाओं को कम ही फीस मिलती है एज कंपेयर टू मेल से, किसी भी गेम के अंदर अगर बात करूं तो वहां पर वो फीस कम क्यों मिल रही है, उसके पीछे क्या रीजन है। यहाँ पर आपको वो तर्क भी सुनने को मिलेंगे कि हाँ, इन इन कारणों से जो है वो महिलाओं को फीस कम दी जाती है। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, board of control for cricket in India यानी BCCI ने एक पॉलिसी की घोषणा की। उस पॉलिसी का नाम है पे इक्विटी पॉलिसी। इस पॉलिसी के अकॉर्डिंग क्या है कि कोई पुरुष या महिला खिलाड़ी जो है वो सेंट्रली कॉन्ट्रैक्टेड है, यानी कि केंद्रीय अनुबंधित है, सेंटर से कनेक्टेड है, तो उनको हर मैच में, यानी चाहे वो महिला खेल रही हो चाहे वो पुरुष खेल रहा हो, उनको मैच में जितनी फीस मिल रही है, अगर एक पुरुष को कुछ भी मिल रहा है, यानी मान लो सपोज सौ रुपये अगर पुरुष को मिल रहे हैं तो सौ रुपये भी महिला को ही दिए जाएंगे। ऐसा नहीं है कि अब उसको सत्तर रुपये या पचास रुपये पकड़ा दिए जाएंगे। तो सर क्या पहले नहीं होता था क्या ये? नहीं, बिल्कुल नहीं, ये पहले नहीं होता था, तभी तो BCCI ने इस पॉलिसी की घोषणा की। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप उठाया गया है BCCI के द्वारा जेंडर पे पैरिटी को हासिल करने के लिए। जेंडर पे पैरिटी का मतलब हुआ कि एक चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, अगर वो दोनों सेम पद के ऊपर है, मतलब कि सेम पोस्ट है उन दोनों की, चाहे एक कंपनी के अंदर वो काम कर रहे हो, उनके पास सेम क्वालिफिकेशन है, तो यहाँ पर मेल को ज़्यादा जो है वो कहेंगे कि सैलरी प्रोवाइड की जाती है एज कंपेयर टू फीमेल से। तो ये जो BCCI की तरफ द्वारा जो पॉलिसी लाई गई है वो कहीं ना कहीं जेंडर पे पैरिटी की तरफ एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कदम उठाया गया है। और एक ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2022, इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। तो इसने क्या बात बोली है कि भारत में जिस तरीके की रेट जो एक तरीके से प्रोग्रेस चल रही है जेंडर पे पैरिटी को हासिल करने की, लगभग हमारे देश को 132 साल लग जाएंगे एक मेल को एक फीमेल के बराबर सैलरी प्राप्त करने में, या फिर कहेंगे एक फीमेल को मेल के बराबर सैलरी प्राप्त करने में 132 साल का हमें टाइम लगने वाला है एक फुल पैरिटी बराबर, फुल पैरिटी प्राप्त करने के अंदर।
खैर, हम जान लेते हैं कि महिला खिलाड़ियों को अब फीस कितनी दी जाने वाली है, पहले कितनी होती थी और अब कितनी होती है। तो देखिए, जो महिला खिलाड़ी हैं अब उनको प्रति टेस्ट मैच, यानी कि हर एक टेस्ट मैच में अब एक जो महिला खिलाड़ी है उसको 15 लाख रुपए दिए जाएंगे और एक ओडीआई यानी कि वन डे इंटरनेशनल है वहां पर छह लाख दिए जाएंगे, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल है 3 लाख रुपए वहां पर दिए जाएंगे। पहले कितने होते थे? तो पहले वन डे इंटरनेशनल के लिए महिला खिलाड़ियों को 1 लाख रुपए दिए जाते थे और प्रति टेस्ट मैच पे पहले जो है वो 4 लाख रुपए का भुगतान करना पड़ता था। तो अब यहां पर आप देखिए 4 लाख से बढ़ाकर कितना कर दिया गया, 15 लाख, 11 लाख रुपए जो है बढ़ा दिए गए हैं। यही सेम जो है वो अब क्या रहेगा कि मेल जो है या अगर वो सेम मैच खेल रहे हैं, चाहे ओडीआई खेल रहे हैं, चाहे टी ट्वेंटी खेल रहे हैं, चाहे वन या कहें कि प्रति टेस्ट मैच खेल रहे हैं, पुरुष को भी इतना ही मिलेगा, अब महिला को भी इतना ही मिलेगा। खैर, ये सब चीज़ें जो है वो इस पॉलिसी के तहत जो है की जाएंगी। अब अन्य देशों की अगर मैं बात करूं जहां पर ये समान वेतन लागू है या नहीं, तो देखिए भारत जो है वो इंटरनेशनल क्रिकेट में एक जो समान वेतन लागू करने वाला दूसरा देश बना है। पहला कौन सा था? पहला न्यूजीलैंड था, जिसने 2022 में देश के खिलाड़ियों की एक जो हम बात करें कि एसोसिएशन है उनके साथ एक डील की थी। उस डील में जो महिला क्रिकेटर हैं उनको पुरुष खिलाड़ियों के बराबर ही कमाई करने में हेल्प मिलेगी इस डील से। अब ये डील कब की गई? ये डील तब की गई जब अमेरिका के अंदर जो महिला की जो महिला की राष्ट्रीय फुटबॉलर हैं उनके द्वारा भाई उन्होंने एक केस डाल रखा था वहां की अपनी फेडरेशन के अंदर अमेरिका में, तो वो छह साल से वो केस चल रहा था और वो एक इस केस को जीत गई। यानी छह साल एक लंबी लड़ाई जीतने के बाद जब ये इस मैं इस केस को जीती तो चार महीने बाद न्यूजीलैंड ने भी अपनी इस डील की जो है वो घोषणा कर दी थी। अब टेनिस के अंदर भी क्या हुआ, पुरुष और महिला को एक समान जो है वो वेतन बढ़ाने के लिए बहुत सारे कदम उठाए गए हैं और आज की डेट में जितने भी टेनिस के अंदर जो टूर्नामेंट होते हैं, चाहे वो ऑस्ट्रेलियन ओपन है, रोलैंड गैरोस है या विंबलडन है या यूएस यूएसए ओपन है, जो चार हैं, चार प्रमुख इसके टेनिस टूर्नामेंट है, इन सब में समान पुरस्कार जो है वो राशि प्रदान करते हैं, चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष हो। अब यहाँ पर देखेंगे तो कहीं ना कहीं जो है वो जेंडर पे पैरिटी जो है वो यहाँ पर करने की कोशिश की जा रही है, चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष हो, उनको समान वेतन जो है या समान फीस जो है यहाँ पर दी जा रही है। अब बात करें कि खेल के अंदर ये जो आप देखते हैं जेंडर पे पैरिटी, इसको लाने में इतनी चुनौतियां क्यों हो रही हैं, यानी कि हम कर क्यों नहीं सकते भाई। इसका सबसे बड़ा रीजन यहाँ पर जो दिया जाता है वो एक है राजस्व सृजन, यानी कि रेवेन्यू जनरेशन। सबसे एक आर्ग्यूमेंट ये दिया जाता है बार बार कि जो पुरुष खिलाड़ी द्वारा जो एक रिवेन्यू है वो महिला खिलाड़ियों से ज्यादा है।
अब यहाँ पर ऐसा इसलिए है कि देखिए मौद्रिक लाभों में अगर मैं मॉनेटरी बेनिफिट की अगर मैं बात करूं खेल के अंदर, तो ऑब्वियसली कुछ चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। अगर किसी को बेनिफिट कमाना हो, मॉनेटरी यानी पैसे कमाने हो खेलों से, तो वो कैसे कमा सकते हैं? तो एक विज्ञापन होता है, विज्ञापन एक होता है स्पोर्ट्स मर्चेंडाइज होगी और टिकट बिक्री होगी। तो ये कुछ चीज़ें शामिल होती हैं मॉनेटरी बेनिफिट्स के अंदर। हालांकि ये सब चीज़ें हैं डिपेंड करती हैं दर्शकों की संख्या पर। अब भाई उस खेल में दर्शक आ रहे हैं तभी वो विज्ञापन दिखाएंगे, दर्शक एक आ रहा है तो वो विज्ञापन का खर्चा वहां पर क्यों होगा, स्पोर्ट्स मर्चेंडाइजिंग वहां क्यों होगी, टिकट ही वहां पर नहीं बिकेंगी। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो दर्शकों के ऊपर डिपेंड करती है, तो फैन बेस के ऊपर डिपेंड करती है। तो आज आप देखते हो जो किसी भी खेल में खेल की एंड्रोसेंट्रिक प्रकृति से प्रकृति से प्रभावित होती है। एंड्रोसेंट्रिक क्या होता है? देखिए एंड्रोसेंट्रिक एक ऐसा नेचर है मतलब कि जो मेल के चारों तरफ ही इर्द गिर्द ही घूमता है, यानी कि मेल से ही काफी ज्यादा प्रभावित है और खेलों के अंदर ये सब चीजें हैं। अगर खेल जगत में मैं बात करूं, महिलाओं की जो एंट्री है वो बहुत बाद में हुई है एज कंपेयर टू मेल से, क्योंकि सामाजिक प्रतिबंध थे, उनको खेलने नहीं दिया जाता था। ओलंपिक के अंदर तो बहुत बाद में जो है वो महिलाओं को लाया गया था, जिसके कारण क्या हुआ, महिलाओं के खेल का जो मनोरंजन मूल्य है वो कम हो गया, क्योंकि पुरुषों ने उनकी स्थान स्टार्टिंग में ले लिया था। तो एक ये रीजन दिया जाता है। इसके अलावा रीजन एक और जो दिया जाता है कि क्यों जेंडर पे पैरिटी नहीं हो सकती, एक है प्रदर्शन में अंतर, यानी डिफरेंट परफॉर्मेंस होती है। वो कैसे? देखिए पुरुष जो है ये मानते माना जाता है कि पुरुष जो है वो मजबूत हैं महिलाओं की तुलना में और वो खेलों को बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं, इसलिए उन्हें अधिक राशि का भुगतान किया जाना चाहिए। अब प्रोफेशनल टेनिस में पुरुष जो है वो प्रति मैच पांच सेट खेलते हैं और जो महिलाएं जो है वो प्रति मैच जो है वो तीन सेट खेलती हैं। इस नियम के ये जो धारणा है, ये जो नियम है, वो इस बात को बताती है कि पुरुषों की तुलना में जो महिलाएं जो है वो शारीरिक रूप से कमजोर हैं। अब भले ही महिलाएं जो है वो पांच सेट खेल सकती हैं, उनकी इच्छा है, उनकी क्षमता है, बावजूद उसके जो निर्णय लेने वाले हैं, जिसमें निर्णय किसने लिया होगा, ज्यादा पुरुष ही थे इसके अंदर, जिनका मानना था कि अगर हमने महिलाओं को एक मैच के अंदर पांच सेट खिला दिए तो खेल की जो क्वालिटी है वो खराब हो जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर तीसरा रीजन ये दिया जाता है कि जेंडर पे पैरिटी क्यों नहीं हो पा रही है, प्रतिनिधित्व संबंधी समस्याएं, यानी कि रिप्रेजेंटेशन इशू आता है हमारे सामने। किसमें रिप्रेजेंटेशन इशू? जो गवर्नेंस है स्पोर्ट्स की, स्पोर्ट्स गवर्नेंस है, यानी कि खेल में नियम कैसे होंगे, खेल का प्रशासन जो है वो कैसे चलेगा, वहां पर जो महिलाओं की स्थिति है वो बहुत ज्यादा कमजोर है। तो ये एक रीजन भी आता है जो वेतन में अंतर बने रहने का एक कारण है। कुछ शासन संरचनाओं में महिलाओं का जो प्रतिनिधित्व है उसमें सुधार हुआ है, डेफिनेटली हुआ है, जहां पर महिलाओं की भागीदारी बढ़ी है, जो गवर्निंग बॉडी है स्पोर्ट्स की, लेकिन ये हाल ही में हुआ है, लेकिन आने वाले टाइम में शायद धीरे धीरे ये सब चीज़ें और सही हो जाएंगी। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं <clears throat> या फिर कहीं काफ़ी सारे ऐसे गवर्नेंस हैं स्पोर्ट्स के जहां पर महिलाओं की जो सदस्यता है वो बहुत ज़्यादा कम है और उनको बढ़ाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि वो महिलाओं को ध्यान में रखते हुए नियम में फेरबदल कर सकें। अब जो मैंने आपको स्टार्टिंग में एक जो बात बोली थी ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2022, जिसने बोला कि भारत को 132 साल लग जाएंगे एक महिला को एक पुरुष के बराबर सैलरी हासिल करने में हर जगह पे, यानी कि पूर्ण रूप से, तो उसको 132 साल लग जाएंगे। ये बात किस यहाँ पर बोली गई है global, global gender gap index 2022 में। अब इसके बारे में अगर हम बात करें तो देखिए ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जो है वो जो कंट्रीज हैं उनके लिए एक बेंचमार्क डिसाइड करता है कि अगर आपने ये सब चीजें कर ली तो आपका जो है प्रदर्शन काफी ज्यादा अच्छा है। प्रदर्शन जो है ये एक्चुअल में चार चीजों के ऊपर आंकते हैं। चार चीजें कौन-कौन सी होगी? एक इकोनॉमिक पार्टनरशिप एंड अपॉर्चुनिटी होगी, यानी आर्थिक भागीदारी और अवसर कितने हैं महिलाओं को। शैक्षिक प्राप्ति यानी शिक्षा कैसी है महिलाओं के पास, उनको प्राप्ति कितनी हो रही है। स्वास्थ्य एवं उत्तरजीविता यानी कि उनका हेल्थ कैसे, सर्वाइवल कैसे कर पा रही है। और राजनीतिक एम्पावरमेंट यानी कि पॉलिटिकल पावर कितनी है महिलाओं के पास। ये चार आंकड़े जो हैं जिसके ऊपर ये जाना जाता है कि महिलाओं की स्थिति कैसी है, वहां पर जेंडर गैप, ग्लोबल जेंडर गैप जो है वो इसके आधार पर मापता है कि महिलाओं को कितना ज़्यादा वहाँ पर रिप्रेजेंटेशन है या फीस कितनी है या वेतन कितना है, ये सब चीज़ें जो है इन चीज़ों के ऊपर आंकी जाती हैं। एक एक करके इनकी हम बात करेंगे। तो देखिए भारत के प्रदर्शन की बात करूं तो भारत ने 146 देशों में 135वां स्थान प्राप्त किया है। पहले ये ज़्यादा था, मतलब कि हमने बेहतर परफॉर्मेंस की है। भारत का जो कुल स्कोर है 0.625 है 2021 में, ये सुधर मतलब कि 2021 में इतना था, अब सुधर कर कितना हो गया 0.629, यानी कितना बढ़ गया 0.004, इतना हमारा जो है पॉइंट बढ़ गया। जो अब तक का 16 सालों में हमने काफी ज्यादा अच्छा प्रदर्शन भी किया है। 2021 में 156 देशों में हमारा 140वां स्थान था। आर्थिक भागीदारी और अवसर की अगर हम बात करूं, जिसमें श्रम बल, महिलाओं का प्रतिशत, समान कार्य के लिए समान मजदूरी एवं अर्जित आय में बात करूं तो भारत जो है वो 146 देशों में से 143वें स्थान पर आता है। भले ही 2021 में हमारा स्कोर 0.326 से बढ़कर थ्री, पॉइंट थ्री फाइव जीरो हो गया हो आज की डेट में 2022 में, बावजूद इसके हम 143 रैंक पे आते हैं। वर्ष 2021 में अगर हम बात करें 156 देशों में हम 151वें नंबर पर थे। भारत का स्कोर वैश्विक औसत यानी कि ग्लोबल एवरेज से भी बहुत ज़्यादा कम है। केवल ईरान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान हमसे पीछे हैं। हम मतलब कि कितना ये देखिए एक सौ वन हंड्रेड फोर्टी थ्री हमारा रैंक है, तीन देश तो हमसे पीछे रह गए जिसमें ईरान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान आ गए।
सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक जीवन में जो जेंडर गैप है उसको कम करने के लिए भारत ने क्या-क्या इनिशिएटिव किए हैं या क्या कौन सी पॉलिसीज चलाई हैं। तो आर्थिक भागीदारी और स्वास्थ्य तथा जीवन रक्षा के लिए भारत ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो है ये स्कीम चला रखी है, महिला शक्ति केंद्र ये स्कीम चला रखी है, सुकन्या समृद्धि योजना चला रखी है, महिला उद्यमिता जो है यानी कि महिलाओं को और ज़्यादा एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो बनाया जाए, महिलाओं को उद्यमी यानी व्यापारी बनाया जाए, यहाँ पर ये स्कीम भारत ने भारत सरकार ने चला रखी है। राजनीतिक आरक्षण जो है वो दिया जाता है महिलाओं को, यानी पंचायती राज में आप देखते हैं कि जहाँ पर 33% सीटें जो है महिलाओं के लिए आरक्षित की गई हैं। लोकसभा के अंदर भी जो है ये सीटें जो है वो 33% करने की जो है एक तरीके से सिफारिश की गई है, लेकिन बावजूद उसके ये अब तक लागू नहीं हो पाया है। देखते हैं आने वाले टाइम में ये सब चीज़ें कब होती हैं। तो उम्मीद करता हूं कि जो आज का जो टॉपिक है महिलाओं को लेकर कि वहाँ जो क्रिकेट में महिलाओं को अब बराबर का या समान जो है वो पुरुष महिलाओं के समान जो है वो पुरुष खिलाड़ियों के समान जो है वो वेतन या फीस जो है मिलने स्टार्ट हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो समझ में आई है तो मुझे कैसे समझाएंगे, ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो ज़्यादा पसंद आई है तो इसे शेयर भी कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन ओपन है, वहाँ पर कमेंट लिख कर भी बता सकते हैं कि आपको समझ में आया, कितना आया और आपको क्या इसके अंदर जानना था। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.